नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। बाइक और साइकिल की भिड़ंत में महिला समेत दो लोगों की मौत हुई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने घायलों को सिकंदराबाद के सीएसएससी अस्पताल में पहुँचाया, जहाँ इलाज के दौरान दोनों की मौत हो गई। पुलिस ने दोनों शवों को जिला अस्पताल पोस्टमार्टम के लिए भेजा। वहीं घायल सीएससी सिकंदराबाद अस्पताल से इलाज के दौरान संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हुआ। पुलिस लापता घायल को ढूँढने में जुटी हुई है। बाइक सवार मृतक की पहचान उम्र 45 वर्ष गौतम बुद्ध नगर के गांव लुहारली निवासी है। मृतक सिकंदराबाद अपने मित्र के यहाँ मिलने आया था। मृतक महिला की पहचान किशनवती उम्र 45 वर्ष मोहल्ला पत्थरवाड़ा निवासी सिकंदराबाद क्षेत्र की है, जो औद्योगिक क्षेत्रों से नौकरी कर वापस अपने घर लौट रही थी। सिकंदराबाद कोतवाली क्षेत्र के एनएच इक्यानवे भटपुरा कट के पास हुआ दर्दनाक हादसा।
तीन लोग घायल हैं और जो गौशाला चौराहे पर हुई है। ये साइकिल से टकराई है, अपाची से, अपाची साइकिल में टकराई है और तब यहाँ आई है।
BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट। पच्चीस हजार रुपए का पुरस्कार घोषित कुख्यात गौकश आबाद मुठभेड़ के उपरांत थाना कोतवाली देहात पुलिस द्वारा घायल अवस्था में गिरफ्तार किया गया, जिससे एक बाइक समेत अवैध असलाह में कारतूस बरामद की गई। 9 फरवरी की रात्रि में कोतवाली देहात पुलिस टीम चोला मोड़ पर चेकिंग कर रही थी, तभी एक अभियुक्त बाइक पर आता दिखाई दिया, जिसको पुलिस टीम द्वारा रोकने का इशारा किया गया तो अभियुक्त चोला की ओर भागने लगा, जिसका कोतवाली देहात चेकिंग टीम द्वारा पीछा किया गया। जब अभियुक्त को सामने से चोला चौकी की पुलिस की गाड़ी आती दिखाई दी तो अभियुक्त द्वारा दाहिनी ओर बुचा नगर मोड़ की ओर मोटरसाइकिल मोड़ी तो मोड़ते समय अभियुक्त की मोटरसाइकिल फिसल गई। पुलिस को नजदीक आते देख अभियुक्त ने जान से मारने की नीयत से पुलिस पार्टी पर फायर किया। पुलिस द्वारा आत्मरक्षा की गई जवाबी फायरिंग में बदमाश आबाद दाहिने पैर में गोली लगने से घायल हो गया। थाना कोतवाली देहात पुलिस द्वारा घायल बदमाश को रात्रि समय नौ बजकर अड़तालीस मिनट को गिरफ्तार कर लिया गया। घायल बदमाश को उपचार हेतु जिला चिकित्सालय बुलंदशहर में भर्ती कराया गया। पकड़ा गया बदमाश आबाद शातिर किस्म का है, जिसकी शीघ्र गिरफ्तारी हेतु पच्चीस हजार रूपए का पुरस्कार घोषित किया गया था। गिरफ्तार अभियुक्त का नाम आबाद पुत्र सरदार उर्फ गुंगा निवासी गिनौरा शेख थाना कोतवाली देहात जनपद बुलंदशहर का रहने वाला बताया गया, जिससे एक तमंचा, 315 बोर, दो खोखा कारतूस, दो जिंदा कारतूस, एक हीरो सुपर स्प्लेंडर मोटरसाइकिल जब्त की गई। BCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भुटानी की रिपोर्ट।
मथुरा थाना फरह क्षेत्र के थाने के पीछे कस्बा में एक मकान के बंद कमरे में तीन शव मिलने पर कस्बा में सनसनी फैल गई। अंदर से बंद दरवाजा तोड़ने पर युवा व्यापारी बेड के ऊपर फांसी पर लटका हुआ था और उसके समीप सौतेली 11 वर्षीय बेटा दबा हुआ था और पत्नी भी बगल में मृत पड़ी थी। मृतक नीरज गोयल कस्बे में ही परचून की छोटी सी दुकान चलाकर अपना पालन पोषण करता था। प्राप्त जानकारी के अनुसार पता चला कि पति पत्नी में आपसी क्लेश के चलते पति नीरज ने बेटे व पत्नी की हत्या के बाद आत्महत्या की है। सूचना मिलते ही मौके पर एसपी सिटी, सीओ रिफाइनरी भी मौके पर पहुंच गए। बेटा अनमोल के मुंह से झाग निकल रही थी। इससे इस प्रतीत हो रहा है कि उसे जहर आदि विषाक्त पदार्थ दिया गया होगा। पड़ोस के लोगों ने जब रविवार की सुबह से घर में कोई हलचल नहीं देखी तो पुलिस को सूचना दी। सूचना पाकर मौके पर थाना प्रभारी निरीक्षक रमेश प्रसाद भारद्वाज पुलिस बल के साथ पहुंच गए। मकान का दरवाजा अंदर से बंद था। पुलिस ने छत से मकान में प्रवेश किया। एक ही कमरे में नीरज, रीमा और अनमोल को शव को देखकर पुलिसकर्मी दंग रह गए। मां और बेटे के शव बिस्तर पर थे तो व्यापारी का शव पंखे से लटका हुआ था। पुलिस ने छानबीन कर तीनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। थाना फरह के शाही सराय पानी की टंकी निवासी नीरज अग्रवाल उम्र करीब 45 साल, पुत्र रघुवीर प्रसाद परचून की दुकान करता था। तीन साल पहले नीरज का विवाह आगरा के खांदरी निवासी राजकुमार की बेटी रीमा से हुआ था। रीमा अपने साथ बेटे अनमोल उम्र करीब 10 साल को लेकर आई थी। रीमा कस्बे में ब्यूटी पार्लर चलाने लगी थी। रीमा का यह तीसरा विवाह था। मृतक रीमा की मां राधा अग्रवाल ने बताया कि साल 2010 में आगरा के बलकेश्वर में रीमा का विवाह हुआ। यहाँ पर रीमा का तलाक हो गया था। उससे बेटा अनमोल हुआ। उसके बाद 2014 में राया के युवक से रीमा का विवाह हुआ। उस युवक की मौत के बाद रीमा बेटे अनमोल को लेकर मायके चले आई। करीब तीन साल पहले रीमा का विवाह फरह के नीरज से हुआ था। मां ने बताया कि चार दिन पूर्व पति और पत्नी में झगड़ा हुआ था। उसके बाद मंगलवार को यहाँ आकर सुलहनामा हुआ था, लेकिन उससे पहले यह कदम उठा लिया। वहीं एसपी सिटी मार्तंड प्रकाश सिंह के अनुसार हत्या का राज पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद ही पता चल सकेगा। उन्होंने बताया कि पति पत्नी में काफी झगड़ा होता था। शादी भी करीब तीन साल पहले हुई है। मृतक नीरज पहले अपने भाइयों के साथ एक साथ परिवार में रहते थे। करीब पंद्रह महीने पहले आपस में झगड़ा होने पर नीरज के पिता ने उसको छह लाख रुपए का मकान खरीद कर दिया था। तब से इसने अलग रहना शुरू किया था। तीन दिन पहले भी पति पत्नी में झगड़ा हुआ था, जिसको लेकर पंचायत आपस के लोगों ने की थी। BCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।
BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।